सो हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? Hope you all are doing very good. बच्चों, जैसा कि हम आपसे ये पहले भी बात कर चुके हैं कि gk olympiads के बारे में आपको इंट्रोडक्शन दे चुके हैं, हमने कहा था हम अपना नेक्स्ट वीडियो आपके लिए Annual और उसके Monthly Olympiads के बारे में लेके आएंगे। सो, आज का वीडियो उसी पे है, बहुत ही इंटरेस्टिंग है, जहां पे आपको पता चलेगा इसका Annual और Monthly Olympiad क्या होता है, इनके डेट्स क्या हैं, राउंड वन, राउंड वन के स्लॉट वन एंड स्लॉट टू की। सो, वीडियो को स्टार्ट करने के पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ये तीनों करना बिल्कुल भी मत भूलिए। एज वेल एज मैक्सिमम लोगों में इसमें शेयर कीजिए जहां पे बच्चे हमारे जान सके कि कितने कितने सब्जेक्ट्स में ये olympiads पेपर होते हैं और इनको कौन कंडक्ट कराता है, ठीक है। सो, बच्चों स्टार्ट करते हैं अपने वीडियो को। सबसे पहले कि जो आपका General Knowledge का Annual और Monthly Olympiad होता है वो कौन कैसे स्टूडेंट इनको रजिस्टर कर सकते हैं। तो बच्चों स्टूडेंट ऑप्ट कर सकते हैं Annual और Monthly Olympiad को, या फिर आप दोनों ही क्या कर सकते हैं, रजिस्टर कर सकते हैं, ठीक है। Annual तो ले ही सकते हैं, साथ ही साथ Monthly Olympiad में भी आप पार्ट ले सकते हैं। सो, अगर हम बात करें आपसे नेक्स्ट के Annual Olympiad की, तो Annual Olympiad जैसा कि हमने कहा Annual और मंथली आप दोनों ले सकते हैं। ये जो एग्जाम होते हैं वो कौन से क्लास के स्टूडेंट देते हैं, क्लास वन से लेके class 10 तक के स्टूडेंट देते हैं, पहले तो ये जान लीजिए। दूसरा है कि इस एग्जाम के आपके दो राउंड्स होते हैं, ठीक है, जहां पे हम Annual Olympiad की बात कर रहे हैं, यहाँ पे हेडिंग में हमने दे दिया Annual Olympiad जो आपके दो राउंड्स में होते हैं। कितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस आते हैं, तो अगर आप देखिए 35 क्वेश्चन आते हैं क्लास वन से लेके क्लास फोर तक के बच्चों के लिए एंड 50 क्वेश्चन आते हैं हमारे फाइव से लेके class 10 तक के बच्चों के लिए। दूसरा होता है कि बच्चों ये आपको ऑनलाइन भी कंडक्टेड होता है और ऑफलाइन मोड में भी होता है। आप ऑनलाइन देना चाहते हैं आप ऑनलाइन दे दीजिए, ऑफलाइन लेना चाहते हैं तो आप ऑफलाइन पेपर दे दीजिए। स्टूडेंट रजिस्टर दोनों तरीके से कर सकते हैं, online mode, offline mode. Student participating through the school, अगर आप ऑनलाइन मोड से कर रहे होते हैं तो आपको क्या ज़रूरत होती है उसके लिए आप लैपटॉप से दे सकते हैं, टैब से दे सकते हैं। साथ ही साथ student participating through the school can have online offline mode, मतलब अगर स्कूल के जरिए कर रहे हैं तो आपके पास ऑनलाइन ऑफलाइन मोड होता है, ये डिसाइड करता है आपका स्कूल मैनेजमेंट, ठीक है। ये एकदम साफ उनकी साइट पे ये बात बताई गई है। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं कि बच्चे अगर ऑनलाइन एग्जाम्स दे रहे हैं तो वो कैसे दे सकते हैं, यही क्वेश्चन होता है ना कि अगर हमें ऑनलाइन देना है तो हम कैसे दें। तो स्टूडेंट ऑनलाइन देने के लिए laptop, computer, mobile, tablet devices को आप यूज़ करके आराम से पेपर दे सकते हैं, ठीक है। 45 मिनट का आपका टाइम ड्यूरेशन है फॉर द ऑनलाइन एग्जाम, चाहे वो Science हो, Math हो, इंग्लिश हो, जीके हो, कंप्यूटर है एंड सोशल स्टडीज हो। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो ऑफलाइन एग्जाम्स आपको अपने स्कूल में देने होते हैं, नॉर्मली जैसे पेन पेपर को ले जाके वैसे होते हैं। ओएमआर शीट्स दी जाती हैं, क्वेश्चन पेपर दिया जाता है और जो शेड्यूल टाइम होता है, ठीक है।
Student need to fill 65 minute allotted time होता है। Student need to fill the OMR answer sheet by darkening the, मतलब जैसे कि आप आंसर्स कैसे करते हैं, अपने ओएमआर शीट में सही आंसर पे डार्क करते हो, तो उसी तरीके से आपको ये करना होता है। तो अगर आप ऑफलाइन मोड ऑफ एग्जाम को चूज करते हैं, स्टूडेंट सारा कुछ एक प्रोसीजर आपके स्कूल में बताया जाता है, उसके लिए आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। ऑनलाइन करते हैं तो आपके पास डिवाइसेस होनी चाहिए कोई भी, जिसकी वजह से आप घर बैठे एग्जाम दे सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें कि Indian Talent Olympiad का जो olympiad शेड्यूल क्या है, सो एग्जाम सब्जेक्ट्स की बात कर लीजिए, एटलीस्ट आपको ये पता होना चाहिए कि इस पर्टिकुलर Indian Talent Olympiad में कौन कौन से olympiad होते हैं, ठीक है, कौन कौन से olympiad है, चाहे वो उसका शॉर्ट फॉर्म हो चाहे वो उसका लॉन्ग फॉर्म हो, दोनों तरीके से उसको आप देख लीजिए, जान लीजिए, ठीक। स्लॉट वन, राउंड वन का ही स्लॉट वन कब होता है ये देख लीजिए, पाँच तारीख पाँच दिसंबर को है आईसीओ दैट इज आपका कंप्यूटर olympiad. एसए olympiad भी पाँच दिसंबर को है, ड्राइंग olympiad आपका छः दिसंबर को है, सोशल स्टडीज का भी छः दिसंबर को है, General Knowledge का आपका जो हम इस पे बात कर रहे हैं वो है सात दिसंबर को, ठीक है। और स्लॉट टू राउंड वन का कब है आपका, ग्यारह जनवरी को है। तो दोनों बातें हैं, स्लॉट वन स्लॉट टू, राउंड का ही एक ही राउंड का ही दो स्लॉट दिया गया है, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं Monthly Olympiad की, तो अगेन हमारे एक से लेकर टेंथ क्लास के बच्चे देते हैं। प्रोवाइड द मैक्सिमम प्रैक्टिस, इसमें क्या होता है कि आप मैक्सिमम प्रैक्टिस कर सकते हैं, जो आपका अपकमिंग जो एग्जाम होगा कॉम्पिटेटिव, उसके लिए आप बहुत ही अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। फाइनल चीजें जाने के लिए छोटे से जंग अपने आप को आप प्रैक्टिस करके देखते हो, ठीक है। तो student can take this exam every month, हर महीने आप अपने घर से दे सकते हैं, आपके लिए प्रैक्टिस साबित होगी और वो प्रैक्टिस करके आप फाइनली olympiad में बहुत अच्छा कर सकते हैं। सो, इतनी भी सुविधा आपको Indian Talent Olympiad देता है। सो Monthly Olympiad किन किन सब्जेक्ट्स में, Math, ड्राइंग, Science, ठीक है, आपका इंग्लिश ऐसे इनमें भी होता है। So this exam can be taken, जैसे कि हमने पहले बताया, आपके घर में जो भी डिवाइस है, ठीक है, स्मार्टफोन, टैबलेट, लैपटॉप, कंप्यूटर से आप दे सकते हैं। सो थर्टी क्वेश्चंस आते हैं Monthly Olympiad में, जो कि एमसीक्यू फॉर्मेट में होती है। टाइम इनका होता है पच्चीस minute. It include the feature जैसे कि audio recording, video recording, image capture, eyeball to ensure कि आपका एग्जाम में आप कोई भी चीटिंग नहीं कर रहे हैं, ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए आपके काम के अंदर, ठीक है। सो ये एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है, एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि जब आप घर बैठे दे रहे हो तो घर बैठे की सुविधा में ये एक इंपॉर्टेंट होता है कि वो आपको कोई ना कोई देख रहा है, हर एक चीज़ से आपको एक जज किया जा सकता है, ठीक है। सो इन चीज़ों को इंश्योर करते हुए आप घर बैठ के अपने Monthly Olympiad को दीजिए, Annual Olympiad तो जरूर ही दीजिए, जिसका सारा का सारा फॉर्मेट आपको बताया जा चुका है, ठीक है। सो बच्चों lastly thank you so much हमारे चैनल में लगातार बने रहने के लिए, उसे पसंद करने के लिए और साथ ही साथ हमें अच्छे रिस्पॉन्ड देने के लिए। सो, हमारे चैनल में आप लगातार इसी तरीके से बने रहिए, ठीक है। चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब भी करिए जरूर से, ठीक। सो मिलते हैं बच्चों अपने नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्दी नेक्स्ट olympiad के साथ। Till then bye and take care of yourself.